जगत का संहार करने वाले महादेव जी ने भयानक और विकृत शरभ अवतार क्यों धरा था? ये रूप धारण करने का उद्देश्य क्या था? क्या उनका ये अवतार उनके सभी अवतारों से अधिक शक्तिशाली था? उनके हाथों से किनका वध हुआ था? शरभ अवतार से जुड़े हुए एक एक तथ्य को जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। अपने भक्त प्रहलाद की रक्षा के लिए भगवान विष्णु जी नरसिंह का रूप धारण करके स्वयं प्रकट हो गए थे। वहां उन्होंने बांधवों सहित हिरण्यकश्यप का वध कर डाला। उस दैत्यों के स्वामी का वध करके युग के अनंत काल की प्रलय काले अग्नि के समान अन्य कई प्रमुख दैत्यों को पीड़ित किया। नरसिंह की भयंकर दहाड़ और घोर गर्जन से सारा जगत भयभीत हो गया। नरसिंह को देखकर देव, असुर, नाग, सिद्ध, साध्य अपने जीवन की रक्षा के लिए विभिन्न दिशाओं में भागे। अंततः वे सभी अपनी रक्षा के लिए भगवान शिव की शरण में गए। उन्होंने भगवान की स्तुति की और फिर शिवजी से बोले कि हम नरसिंह रूपधारी विष्णु जी के अमित तेज से संतप्त हैं। अतः हे देव, आप सब लोगों के हित के लिए इसे रोकने की इच्छा करें। उनके द्वारा ऐसा कहे जाने पर शिवजी ने मुस्कुराते हुए उन देवताओं को अभयदान दिया और कहा कि मैं उनका संहार करूंगा। इसके बाद शिवजी को प्रणाम करके इंद्र सभी देवताओं के साथ जैसे आए थे वैसे ही चले गए और भगवान ब्रह्मा तथा अन्य श्रेष्ठ देवता भी चले गए। इस प्रकार देवताओं के प्रार्थना करने पर भगवान शिव ने नरसिंह के तेज को नष्ट करने का निश्चय किया और इसके लिए रुद्र ने अपने भैरव रूप महाबली वीरभद्र का स्मरण किया। तब वीरभद्र शीघ्र ही वहां आए। वे करोड़ों श्रेष्ठ गणों से घिरे हुए थे। वीरभद्र जी ने स्वयं निवेदन किया, हे जगत स्वामिन, यहाँ पर मुझको स्मरण करने का क्या कारण है? आज्ञा प्रदान कीजिए। श्री भगवान बोले, हे भैरव, वह नरसिंह रूपी अग्नि प्रज्वलित हो रही है। इस अति भयंकर अग्नि को शांत करो। उसे सांत्वना देते हुए पहले समझाओ। यदि उससे वे शांत नहीं होती तब मेरे महाभयंकर भैरव रूप को दिखाओ। इस प्रकार आज्ञा प्राप्त किए हुए गणेश्वर वीरभद्र शांत स्वरूप धारण करके वेग पूर्वक वहां पहुंच गए जहां नरसिंह विराजमान थे। तदंतर भगवान वीरभद्र जी ने पहले तो नरसिंह रूपी उन विष्णु जी की स्तुति गाई, फिर उनको समझाते हुए उनसे बोले, हे केशव, जिसके लिए आपने ये अवतार लिया है वह हिरण्यकश्यप भी आपके द्वारा मारा जा चुका है। आपका नरसिंह रूप बहुत भयानक है। हे विश्वात्मा, मेरी उपस्थिति में आप अपने इस रूप को बदल लें। वीरभद्र जी के शब्दों को सुनकर नरसिंह जी ने पहले से अधिक बेहद भयानक क्रोध में अपने को प्रकट किया। श्री नरसिंह बोले, हे वीरभद्र, तुम जहां से आए हो वहां चले जाओ। हित की बात मत बोलो। मैं इस समय इस चराचर जगत का संहार कर प्रवर्तक तथा निर्वर्तक हूँ। शक्ति संपन्न ब्रह्मा, इंद्र आदि देवता मेरे ही अंश हैं। पूर्व काल में चतुर्मुख ब्रह्म मेरे नाभि कमल से उत्पन्न हुए थे और उनके ललाट से भगवान वृषभ ध्वज शिव उत्पन्न हुए थे।
अतः मेरी शरण प्राप्त करके तुम संताप रहित होकर यहाँ से जाओ। भूतों के महेश्वर, तुम मेरे इस परम भाव को समझो। मैं काल हूँ, मैं काल के भी विनाश का कारण हूँ, मैं लोगों का संहार करने में प्रवृत्त हूँ। हे वीरभद्र, तुम मुझको मृत्यु की भी मृत्यु मानो। ये देवता भी मेरी कृपा से ही जी रहे हैं। नरसिंह जी की अहंकार पूर्ण इन बातों को सुनकर श्री वीरभद्र बोले, क्या आप संहारकर्ता पिनाकधारी विश्वेश्वर शिव को नहीं जानते हैं? गलत वाद विवाद करने से केवल आपका विनाश होगा। अपनी आत्मा के द्वारा आत्मा को रोक लो, नहीं तो मृत्यु तुम्हारे ऊपर गिरेगी। इस प्रकार सब कुछ सोचकर अपने रूप को पूर्ण रूप से समेट लीजिए, अन्यथा महाभैरव रूपी रुद्र के क्रोध का वह शरभ रूप आप पर मृत्यु बनकर उसी प्रकार गिरेगा जैसे पर्वत वज्र पर गिरता है। वीरभद्र के इस प्रकार कहने पर नरसिंह क्रोध से व्याकुल होकर गरजने लगे और तीव्र वेग से वीरभद्र जी को पकड़ने का प्रयास करने लगे। इसी बीच विपक्ष में भय उत्पन्न करने वाला महाभयंकर, गगनव्यापी तथा दुर्धर्ष शिव तेज उत्पन्न हुआ। उस क्षण वीरभद्र जी का जो रूप दिखाई पड़ा वह ना स्वर्णमय था, ना चंद्रमा से उत्पन्न था, ना सूर्य से उत्पन्न था, ना अग्नि से उत्पन्न था और ना ही विद्युत के समान था। वह शिव से संबंधित अनुपम रूप था। उस समय सभी तेज उस शिव रूप में विलीन हो गए और शरभ नरसिंह ये दो व्यक्त रूप प्रकट हुए। वह रूप भयंकर आकृति वाला तथा रुद्र के विशिष्ट चिन्हों से युक्त प्रकट हुआ। सभी देवताओं के देखते ही देखते वे शिव रूप हजार भुजाओं वाले हो गए। वे जटाधारी और सिर पर अर्ध चंद्र धारण किए हुए थे। उनका आधा शरीर पशु रूप में था। वह दो पंखों से तथा चोंच से युक्त हो गए। उनके दांत विशाल तथा अति तीक्ष्ण थे। वे नीलकंठ थे तथा भयंकर तथा गंभीर ध्वनि कर रहे थे। उनके तीन नेत्र क्रोध से फैले हुए विशाल आग के गोले के समान हो गए। उन शरभ रूप को देखते ही नरसिंह जी का बल और पराक्रम नष्ट हो गया। इसके बाद हर रूप शरभ ने अपने पंखों से उनके पैरों और पूंछ से बांध कर और अपनी भुजाओं से उनके बाहु मंडलों को कस लिया और इसी प्रकार शरभ नरसिंह जी को लेकर आकाश में उड़ गए। उनके पीछे आकाश में देवता और महर्षि भी गए। उन शरभ द्वारा परवश निस्सहाय दशा में ऊपर ले जाते हुए हाथ जोड़कर नरसिंह जी ने 108 अमृतमय नामों से शरभ रूप ईश्वर शिव की स्तुति करके पुनः उनसे प्रार्थना की, हे परमेश्वर, जब जब अति अहंकार से दूषित अज्ञान मुझ में उत्पन्न हो तब तब आप उसे दूर करें। इस प्रकार भगवान शंकर से प्रार्थना करते हुए वे नरसिंह प्रसन्न हो गए। तब वीरभद्र जी ने कहा, आप वास्तव में अशक्त हैं और जीवन के अंत में पराजित हुए हैं। इसके बाद वीरभद्र जी ने क्षण भर में ही नरसिंह रूपधारी विग्रह को बचे हुए मुख वाला करके शेष विग्रह से त्वचा खींचकर उन्हें मात्र हड्डियों से युक्त कर दिया और इस प्रकार वह विग्रह अति श्वेत वर्ण वाला हो गया।
तब वहां सभी देवता गणों ने मिलकर प्रसन्न चित्त होकर वीरभद्र जी की स्तुति की। देवता बोले, हे वीरभद्र, ब्रह्मा आदि सभी देवता आपकी दृष्टि से उसी प्रकार जीवित हैं जैसे वृक्ष मेघ से जीवन प्राप्त करते हैं, जिसके भय से अग्नि जलती है, साक्षात सूर्य उगता है और वायु बहती है, वह आप ही हैं। आप हमारे परमेश्वर हैं, आपका अंत नहीं है। ऐसा जानिए हे भगवान, कभी भी हत ना होने वाले महान बल से युक्त आप यहाँ पर हम लोगों की रक्षा कीजिए। तत्पश्चात वीरभद्र ने उन देवताओं तथा प्राचीन ऋषियों से कहा, जैसे जल में जल, दूध में दूध तथा घृत में घृत डाले जाने पर एक हो जाता है, वैसे ही विष्णु जी शिव में लीन है, इनमें कोई अंतर नहीं है। यही नरसिंह रूप है जो दर्प सहित महाबलवान है। यह महाबली नरसिंह विश्व के संहारकर्ता के द्वारा कार्य करने के लिए बनाया गया है। यह पूजनीय है। महाबली वीरभद्र इतना कहकर सब भूतों द्वारा देखते ही देखते स्वयं वहां अंतर्ध्यान हो गए। तब से भगवान शंकर भगवान नरसिंह के चर्म को वस्त्र रूप में धारण करते हैं, अर्थात नरसिंह कृति वसन हो गए। शंकर जी मुंडमाला में सिंह का मुंड मुख्य मुंड हो गया और मणि रूप में शोभा पाने लगा। उसके बाद विस्मय से प्रसन्न नेत्र देवतागण आतंक से मुक्त होकर इस कथा को कहते हुए अपने अपने स्थान को वापस चले गए। यह वृतांत हमने लिंग पुराण के अध्याय छियानवे से लिया है। भागवत पुराण तथा विष्णु पुराण में प्रहलाद स्वयं ही नरसिंह जी के क्रोध को शांत करते हैं। यह बात हम पहले ही स्पष्ट कर चुके हैं। विभिन्न पुराणों में एक घटना विभिन्न प्रकार से घटित हुई है और इनमें अंतर आ जाता है। ये कल्प भेद के कारण होता है। इस बात को हम पहले भी बहुत वीडियो में बता चुके हैं। जय श्री हरि, जय भोलेनाथ। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परम पिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।